हालो दोस्तों चलिए आज हम बनाते हैं यह ब्यूटिफूल सा लेहंगा उनली छैकलियों का बहुती सिंपल है और आसानी से बन जाएगा चलिए हम बनाते हैं ऐसे यह हमने फैब्रिक ले लिया है देख सकते हो इसमें छैकलिया है कि इस पर हमने निसान लगा लिये हैं इसकी कटिंग कर लेंगे हम यह कटिंग कर लिया हमने यहां पर इसके कि देख सकते हो अब यहां पर इसे हम रख के देख रहे हैं कि इतना आसा इतना इजी आई है कि जितना सुंदर लगा देखने में बनाने में उतना ही आसान आई है और इसकी कलियों को हम जोड़ेंगे कि इन कलियों पर हम स्लाइड लगा लेंगे कि यहां पर हमने यह तीन कली जोड़िया है यहां पर और यह हमारी छै कली जॉइंट हो चुकिया है यहां पर कि अब हम इसमें इनर जोइंट करेंगे इनर की कटिंग हमने कर ली थी इनर की कटिंग तो बहुत ही सिंपल है लहंगे को सके उपर से रखके और निसान लगा के कट कर लिए न हैंपर हम चैन की साइड में पाले से फोल्ड कर लेंगे इसे यहां पे रखके दोनों साइट सीधा सीधा रखके इस पर सिलाई लगाएंगे हैं आपे इसलाई लगा कि हमने यह फोल्ड कर दिया आप देख सकते हो यहां पर फोल्ड हो गया इन अंदर है आप यहां पर हम जिप लगा लेंगे यह हम जिप जॉइंट कर ले रहे हैं आप यह हमारी जिप लग चुकी है आप यह देखिया बिल्कुल पर दिखाई नहीं दे रहे हैं और बहुत ही प्यारा लगने लेंगा अब हम इसमें नीचे की स्लाई लगाएंगे यह हमने मार्जन पहले से ले रखा था इसे फोल्ड करके हम स्लाई लगाएंगे अब हमें यहां पर इसमें नेफा लगाना है बैल्ट जो होती है बैल्ट हमने काट लिया इसकी ढाई इंची की तीन इंची काटी है जो क्या अधा अधा आदा इंची फोल्ड होके ढाई इंची आएगा अब इनर और लहगे के फैब्रिक को साथ में पकड़ेंगे और हम बैल्ट यहां पर जोइंट करते जाएंगे हमें ध्यान रखना होगा कि हम दोनों फैब्रिक को पकड़के चले वरना इनर का फैब्रिक नीचे खिसाग सकता है तो फिर हमें बाद में प्राउल्लम होगी यहां पर किनारे पर स्लाई लगाते जाएंगे इसकी स्लाई लग चुकिया इसकी आप देख सकते हो हैं पर जीप उफर करके स्लाई कम्प्लीट होगी थी इसकी इसकी एक उपर से स्लाई और लगा देंगे हैं यह देखें लहंगा हमारा बनके तयार हो चुका है सस्क्राइब प्लीज